आपको याद होगा कि करनाटक में जब विधान सभा चुनाव हुए उसके बाद सरकार हुई तो मंच पर किस तरीके से विपक्ष के तमाम नेता एकजिट हुए देश के परधान मंतरी नरिंद्र मोदी और बीजेपी के खिलाप वहाँ पर महागट बंदन की बात की और दिल्ली आते आते तर लगा कि महागट बंदन बन जाएगा और सफल भी होगा खासकर उत्तर परदेश में जिसमें सपा बसपा और इसके साथ साथ कॉंग्रेस भी शामिल होगी लेकिन 2019 दूर की कौड़ी है 2018 मद्रपुदेश, 36 गड़, राजिस्थान, मिजुरम और तलंगाना ये पाँच राज्यों की चुना होने जा रहे हैं इनमें से तीन राज्य महत्वपूर्ण हैं मद्रपुदेश, 36 गड़ और राजिस्थान इनने तीनों राज्यों में कॉंग्रेस, भहुजन समाज पाटी के गड़बंदन की चर्चा चल रही थी समाजवादी पाटी के गड़बंदन की चर्चा चल लही थी लेकिन हो क्या रहा है? आप सोचेंगे तो आश्यर चकित होंगे सब कोई अलग-अलग है, हर कोई एक दूसरे को लेकर ताल ठोक रहा है और कोई भी किसी के साथ गड़बंदन करने को तयार नहीं है क्यों? क्योंकि सत्ता तक पहुँचने के लिए सीटें एक दूसरे को देने के लिए तयार नहीं है इस तार से चर्चा करेंगे और चर्चा ये भी करेंगे कि तब जो 2018 में गठबंदन नहीं तो 2019 में महा गठबंदन कैसे होगा लेकिन सबसे पहले नज़र कुछ देश की बड़ी खबरों पर गुजराज से यूपी बिहार के लोगों का बलाएं जारी है बताया जा रहा है कि अब तक 20,000 से जादा उत्तर भारतिये लोग गुजराज छोड़ चोड़ी है आला कि गुजराज सरकार ने कहा कि उत्तर भारतियों को पूरी सुरक्षा दी जा रही है फुलिस के मताबिक गांदी ने राजिस्थान के धोलपूर में बीजेपी पर जम कर हमला बोरा है राहुल ने एक सभा में लोगों से पूछा कि साड़े चार साल से नरिंद्र मोदी प्रधान मंत्री है और राजिस्थान में वसंद्रा जी सीम है लेकिन क्या उन्होंने राज जी के लिए यून शोशन कारुप नगा है यूपी की योगी सरकार ने उर्दू के चार हजार साह्यक सिक्षकों की भरती ने रस्त कर दिया है ये भरतीयां समाजवादी पार्टी के शाशन हुई थी सरकार ने इसके पीछे प्राथमे के स्कूलों में मानक संख्या से ज़ादा और दूस सिक्षकों के होने का हवाला दिया बारत में एक बार फिर जीका वाइरस का खत्रा बढ़ गया है जैपुर में 29 लोग इसे से गरस्त पाए गए हैं इसके बाद प्रधान मंतुरी कार्याले ने स्वास्त मंतुराले से एक रेपॉर्ट मागी है कि इंद्रिय स्वास्त एबं परिवार कर लियाड मंतुराले की पांच सदस्य टी भी जैपुर में 12-36 गड़ में दुर्ग के भिलाई स्टील प्लांट में भीशन हास्सा हुआ है यहां जोरदार धमाके के बाद प्लांट में आप लग गई है इस हादिसे में 13 लोगों की दर्दनाथ मौत हो गई है जब कि 15 लोग गंभी रूप से जिलस गए सुप्रीम कोट ने आदेश पर आमरपाली ग्रूप के तीन डारेक्टरों को पुलिस ने हिरासत में ले लिया है कोट ने कहा है कि दस्तावेज देने तक तीनों हिरासत में हिरासत में लिये गए डारेक्टर अनिर कुमार शर्मा, शुप्रिया और अज्य कुमार तो मद्विदेश में समाजवादी पार्टी के अद्दक्ष अखलेश यादव ने कॉंग्रेस की मुश्किलें बढ़ा दी है उन्होंने कहा कि कॉंग्रेस के गड़बंदन नहीं करने का अलान करते हुए अकेले चुनाव लड़ने की बाग करती है लेकिन अब कॉंग्रेस के बागियों को उनकी पार्टी जोएन करने का ओफर भी दिया गया है इसके पहले बीएसपी भी कॉंग्रेस को जटका दे चुकी है आपको याद होगा अब सबसे बड़ा सवाल है यही तीन पार्टियां है जो 2019 के महा गड़बंदन की चर्चा योर दोर शोर से कर रही थी और इनका यह कहना था कि उत्तर प्रदेश में तीनों पार्टियां मिलकर चुनाव लड़ेंगी और जब तीनों चुनाव मिलकर लड़ेंगी तो खेल 80 सीटों का है वाकए बीजेपी के लिए यह तीनों पार्टियां अगर गड़बंदन करती तो परेशानी पैदा करती लेकिन 2019 का महा गड़बंदन दूर 2018 के गड़बंदन पर चर्चा करेंगा क्योंकि अगर 2018 का गड़बंदन नहीं होगा तो 2019 का महा गड़बंदन कैसे होगा ये अपने आप में एक बड़ी बात है तो जादा वक्त नहीं हुआ है जब मई 2018 को करनाटक में कुमार स्वामी की ताजपूशी के मौके पर सोनिया के साथ राहुल गांदी, मायावती और अखलेश एक ही मंच पर थे राजनीती में ऐसी तस्वीरें कम ही देखती हैं महागडबंदन का नाम देकर मोधी सरकार के खिलाब हला बुलने वाली ऐसी तस्वीरें पहले कभी नहीं देखी गई लेकिन सिर्फ पांच महिने में ये सियासी तस्वीर पूरी तरह से बदल गई मध्यप्रदेश, शत्तिसगड़ और राजिस्थान में तीनों के रास्ते अलग-अलग हो के हैं यानि कि राजनीती अपने असल चरित्र और चहरे के साथ लोट आई है मध्यप्रदेश में BSP ने सबसे पहले कॉंग्रेस को जटका दिया और अब तक वो 22 उम्मीदवारों का एलान कर चुकी है इस बीच तमाम कोशिशों के बाद भी समाजवादी पार्टी और कॉंग्रेस के बीच गटबंदन नहीं हुआ है इतना ही नहीं है अखलेश ने कॉंग्रेस की जड़ों में मठा डालने का काम भी शुरू कर दिया है उन्होंने मध्यप्रदेश में बागी कॉंग्रेसियों को समझवादी पार्टी के टिकेट पर आफर दे दिया है जिसका खामियाजा कॉंग्रेस को उठाना पड़ सकता है चतिस गड़ में जोगी प्लस मायाबती फैक्टर भी कॉंग्रेसी वूट बैंक में सेंद लगा सकता है लेकिन सवाल ये है कि बीजेपी को धूर चटाने की सौगन दिखा चुके अखलेश मायाबती और राहुल की रास्ते अलग-अलग आखिर हो कैसे गए ऐसे में सवाल ये है कि 2018 में गटबंदन में फेल पार्टियां 2019 में महा गटबंदन मनाकर मोधी को टक कर कैसे दे पाएंगे एडिटर चोइस में आज हम चर्चा इसी मुद्दे पर करेंगे हमारे साथ कॉंग्रेस के प्रवक्ता धनेंद्र भारत द्वाज होंगे हम इंदोर चलेंगे जहाँ पर बीजेपी के प्रवक्ता डॉक्टर गुलरेश शेख हमारे साथ माजूद होंगे कॉंग्रेसे चाती थी कि बसपा से गड़ बंदन हो जाए, सपा से गड़ बंदन हो जाए, मद्यपुदेश में ज्यादा असर इसलिए है क्योंकि मद्यपुदेश का एक बड़ा हिस्सा है जो उत्तर पुदेश की सीमा से लगा हुआ है और वहां पर सपा बसपा दोनों असर डालते हैं मद्ध्य प्रदेश में भी मद्ध्य प्रदेश में अखलेश ने गड़ बंदन किया नहीं कॉंग्रेस के खिलाप ताल ठोक दी और बागियों को अपनी तरफ आमंत्रित कर लिया बस्पा ने भी साब तौर पर कह दिया है कि 22 उम्बीद्वारों की घोशना हम कर च संकट में हैं ताजिस्थान में आप पस्पा को सीटे देना चाहते नहीं है तो जनाब 2018 गरगट बंदन नहीं तो 2019 कैसे होगा देखे मनोच जी पहले तो मैं 2018 की बात कर लूँ 2018 में पांच स्टेटों में विदान सावा के चुनाव होने जा रहे हैं और जिन स्टेटों में चुनाव हो रहे हैं राजस्तान में मद्दे परदेश में 36 गड़ में और तैलंगाना में और उसके अलावा मिजूरम में ये पांचो स्टेट वह वाली स्टेट हैं जहां पर कॉंग्रेस बहुत मजबूत सिती में हैं और महा गठबंदन के विश्य में पहले इस अपना पक्ष रखा है 15 साल से मजबूत सिती में हैं कॉंग्रेस 15 साल से आप सत्ता में नहीं आ पाए मापर मद्दे पर 36 गड़ पाजस्तान और अंधरा की अगर में जोरम की देखेंगे तो महां पर कॉंग्रेस बस्पा और सपा से कही ज़्यादा मजबूत है हम चाहते थे कि गटबंदन हो जाए हमने उनको ऑफर भी करी थी कुछ सीट लेकिन एक्सपेक्टेशन ज़्यादा थी और किसी भी राजनित इसमें इस्ते कोई असर पड़ेगा आपको दियान आप तो मद्देपरदेश चाहते की राजनिती को बहुत करीब से जानते हो इससे पहले भी बस्पा ने चुनाब ड़ा है सपा ने भी चुनाब ड़ा है कभी हमारा स्टेट में उनके साथ एलाइंस नहीं रहा हमारा एला समाज पार्टी 36 सीटों पर प्रभाव डालती है वहाँ पर अगर 36 सीटों पर कॉंग्रेस के साथ बस्पा का घटबंदन हो जाता तो आप सत्ता में पहुंच जाते मनोजी निश्चीत तोर पर आपकी बात से मैं सहमत हूं हमारी स्टेट लीडर्शिप बेचारी थी हमारी स तक के जितने भी सर्वे आएं वह सर्वे इस बात का सबूत है कि वहाँ पर भाजपा के कुशासन से लोग तरस्त हैं बाजपा के कुशासन को लोग उखाड़ना फेक उखाड़ के फेकना चाहते हैं और तीनों स्टेटों में हम मजबूती से सरकार बनाने जा रहे हैं सबसे पहले तो मैं बात करूंगा बहुजन समाजवादी पार्टी की तो कॉंग्रेस बीएस पी का जो गडबंधन बनना था वो तो असंभो करतिय था चुकि यह हैं बीएस पी के लिए आत्मकाती होता और उसकी जो वोटर बेस है वो समाथ हो जाती चुकि हमको यह नहीं मित्र बेठें उनसे भी आप यह बात पुछ लिए गलत बोलता हूं तो क्योंकि यह वही कॉंग्रेस पार्टी है जिसने डॉक्टर अंबेड करके पगपग पर कंटक विछाने का कारिक किया उनका कद छोटा करने का योजना बद रूप से सफलता पूरवक काम किया चाहे उनको लोकसाबा के चुनाओ हरवाने का क्रति हो या उनके कद को छोटा करके उनको दलित मात्र का निता बनाने का कारे हो और हब जरा ये भी सोच ले डो मिनिट के लिए कि SP-BSP का यदि कॉंग्रेस से गड़बंदन हो भी जाता तो SP-BSP का तो जो वोट है वो इस्थान अं परदेश नहीं करती क्योंकि राजनेतिक स्वान जी और धूर्तता कॉंग्रेस पार्टी का चरित्र है और आप मायावती जी के प्रेसवारता को सुने तो वह तो प्रश्चता कहती है कि कॉंग्रेस हमको खतम करना चाहती थी और जो अखिलेश जी ने भी कहा कि जिन लोगो को Congress से टिकेट नहीं मिले वो हमारे समीप आ जाए हमारी पार्टी में आ जाए उसका कारण है क्योंकि उत्तर परदेश में जब चुना ओथा तो अखिलेश जी ने Congress पार्टी को उसकी ओकार्ट से अधिक सीटे दे दी थी परंतु Congress मद्धी परदेश में उससे आधा करने को भी तयार नहीं है और एक उकती है कि जो डूपता जहाज होता है उसमें से तो चुहे भी कूद निकलते हैं तो यह मायवती जी और अखिलेश जी ते तो देश के बड होना निश्चित है आप पश्चि मंगाल में देखें लेट का क्या हुआ उत्तर प्रदेश में आप देखें अखिलेश पर दो क्या हुआ यह तमिल्लाडु में आप देखें DMK का क्या हुआ ओ मैने तो तीन महा पहले ही अपना разных corresponds कes ने इफ्तार पार्टी रखी थी तो उसमें ना माया बर्षी थी ना उसमें ममता किसी को आई थी ना कोई वहां पर मुलायम बनके आया था इसलिए मैंने कहा था अली पांडे साहब दीपाक पांडे साहब मैं आप से पूछना चाहता हूं क्या ऐसे ही महा गटबंधन होगा 2019 क कि देखे मैं दो तिन बाते काना चाहूंगा पहली बात तो मैं यह काना चाहता हूं कि जो यह महा गटबंधन वो 2019 के लिए अभी जो जिसकी बात चल लिए सिनेरियों को यह 2018 के चुनाओ के लिए यह मद्यप्रदेश 36 गड़ और राजस्थान चुनाओ के लिए बात चल ल रही है लेकिन वह इस चुनाओ से कुछ सबक नहीं सीख रही कि क्यों चुनाओ रही है गुजरात में चुनाओ रही वहां का बीएसपी का मार्जिन देशियों देखा जाए और कॉंग्रेस के हारने का देखा जाए तो काफी कम अंतर में अगर वो गड़बंदर रहता तो स रहुल जी से सोन्या जी कोई अपति नहीं है लेकिन क्या है जो खूल तोर फे नाम भी लिया डिगविजी जी कहा कि दिा जयी से जो नेत है रहा हुल सबस्पी अने अपने घंच कर्ण चाते हैं तो अलग सिज है जब से सेंड़ बात आकि बहन जी बैटेंग दिपक पांडे साब आपने कहा केइंड्र की राजनीति अलग होती है वह राजजी की राजनीति की राजनीति अलग होती है लेकिन आज ही बसपा प्रमुक माया बती ने कहा है कि हम कॉंग्रेस के आगे सीटों के लिए गढड़ाएंगी तो नहीं असल में नासर इसलाम जो की समाजवादी पार्टी के प्रवक्ता हैं हमारे साथ बैठे थे आपको विल्डो में भी दिखाई दिया होगा लेकिन वो उठकर चले गया खेर मैं बात करूँगा धनेंद्र भारतवाद से धनेंद्र साथ देखिए तमाम सारी चीजें हैं और ये सब जानते हैं कि उत्तर प्रदेश में समाजवादी पार्टी और बसपाक अगर गटबंदन होगा अगर होगा तो कॉंग्रेस को वो कितनी सीटे देंगे ये सब को प अगे तो आप सबकी राजनीती खतम हो जाएगी और दूसरी तरह आप अपने मतभेद नहीं बुला पा रहे हैं यानि कि दो सीटे चार सीटे मुझे कम मिल जाएं लेकिन एक बड़े एजंडे के तौर पर बड़े के तौर पर हम आगे बढ़ें वह आप से हो नहीं पा रह है यह धानमंत्री पद के लड़ाई के लिए सब आगे बढ़े जा रहे हैं और भागे जा रहे हैं वो सही है गलत क्या है मनोच जी पहले तो मैं महा घटबंदन की जो चिंता भारतिंता पार्टी के हमारे साथी जता रहे हैं उनको कहना हूं कि अपनी चिंता करें कि किस तर अगर यह तीन बड़े राज्य में कॉंग्रेस हार जाती है और बीजेपी जीत जाती है तो पिक्चर देखने का टाइम फिर किसी के पास है नहीं आपके उपर साइकल चला जी है और आप किस से घटबंदन करेंगे राजनीती में परसप्शन बड़ी चीज होती है मानस बड़ा चीज होती है मैं भाजपा के अपने साथी को कह रहा हूं थोड़ा देरे से मेरी बात सुन ले हमारे मां घटबंदन को लेके जादा परशान है क्योंकि डिलिवरी के नाम पे आप जीरो रहे हो आपकी अजह दिखाने के दाथ और खाने के दाथ अलग अलगें देश के लोगों ने आपका चेरितर देख लिया आज जिस तरीकी से उत्तर भारतियों, गुजरात में, जिस तरीके से आकर्मन हो रहा है, जिस तरीके से उत्तर भारतियों को डराय जा रहा है। आज आप जाके लोगों से पूछिए कि लोग आपके तुशासन से तंग आ चुके हैं आपके मामा जी का तुशासन जो है वो लोगों के उपर अत्याचार की तरह बढ़ा है आज व्यापम से लेके जितनी मोते व्यापम में जित तरीके से घटाला हुआ आपके मुख्य मंतरी की पतनी साधना सिंग की वीडियो कनवरसेशन है आडियो कनवरसेशन है आप लोग पूरी तरह से एक्सपोज हो चुके हो और मद्दे परदेश के लोगों ने आपको मद्दे परदेश के लोगों ने तैक कर लें कि आपकी विजाई करनी है नंसोर में इदोश किसानों के बोली चलवाते हो डिली ने किसान पर शोने वाइदा करा था आँ किसानों के भी तेक्शनों। आप तो देखिए अर्थ वे अस्ता को आज 44 में डॉलर पोच गे आप लोग वही लोगों जब 60 में डॉलर होता था भला मचा देथे आज इकनोमिकी क्या हालत है आज हर पेराफिकर्स पे आप नीचे जा रहे हो परसेंटे से पेंडी बड़ता है और आप देश के लोगों को कह रहे हो अगर आपकी बातों को मान लिया जाए तो यह माने के कॉंग्रेस को प्रचार की जरूरत है ही नहीं इतनी परिशानी है अगर कॉंग्रेस घर पर भी बैठी देगी तो जन्यता इतनी तरस्त है कि भारती जन्यता पार्टी की सरकार चली जाएगी और आप सत्ता में वापस आ जाएंगे हम चलते हैं पांडे साब के पास हम उनसे हम पूछना चाहते हैं पांडे जी एक चीज़ बताईए आपको भी पता था कि मद्वदेश चतिस गड़ और राजस्थान में राजस्थान में उतनी जादा जरूरत नहीं है लेकिन फिर भी अगर बहुजन समाज पार्टी कॉंग्रेस को सपोर्ट कर देती या कॉंग्रेस का सहयोग कर देती या या गटबंदन हो जाता तो भारती जनिता पार्टी के लिए वाकई परिशानी होती लेकिन ये सब जानते हुए भी आप 36 गड़ में अजी जोगी के सा हो रही है अखलेश यादव वैसे तो महा गटबंदन की बात कर रहे हैं राहूल गांधी के मित्र हैं लेकिन वो कॉंग्रेस के बागियों को संदेश देने कि अगर कॉंग्रेस में आपको टिकेट नहीं मिलता है तो आप समाजवादी पार्टी में आईए और आके अब आप देखेंगे करनाटक का चुना हो रहा था तो जब हमारा जेडियेस से गटबंदन हुआ तो यही राहूल गांधी जी चीक चीक के करते थे कि यह बीजेपी की भी टीम है ठीक है तो उस समय वो जब चुना हुआ परिड़ा माया तो फिर वही राहूल जी हम लोगो प्राइगी प्रॉबलम है और रही बात च्छतिसगर और रही बात मध्यप्रेस और राजस्थान की तो मैं आपको बताना चाहता हूं कि यहां पर क्या है कि जो दो अप्रेल का जो आंदोलन हुआ था उसके बाद बीजेपी की निरंपुस सासन में आजकल जो है जो दलित तो प्रिजेपी को देने वाला है वह सीधे सीधे उनको एक नया फेस चाहिए जो बॉलते है थाट फ्रंट चाहिए तो उसके वजह से कॉंग्रेस तो इसमें थाट2 फ्रंट जो है वो कुछ करने को तयार नहीं थो इसमें बहन जी ने अपना आगए हाथ बढ़ाया जैसा आपने देखा होगा नाटक में जेडिये सबने के साथ कहा हरियाणा में नुके साथ एफ और आगे और से यूपे में हम लोग अखलेशी के साथ करूने अए इसरी और साथ सब्सक्राइब बड़ी महत्वपूर्ण चल लए थी और चर्चा इसलिए भी महत्वपूर्ण चल लए थी क्योंकि गटबंदन 2019 महा गटबंदन की बात चल ले लेकिन 2018 दिखाई नहीं देता है असल मैं मैं आप से पूछने बाला था कि उत्तर प्रिदेश में एक नारा चला था कि यूपी क नहीं हो पा रहा अखले शादव अपने खास दोस्त खास मित्र राहुल गांदी की पार्टी के बागी उम्मीदवारों से यह संदेश दे रहे हैं कि जिसे कॉंग्रेस से टिकेट नहीं मिलता है वो सपा के पास आईए सपा से टिकेट लड़िये और कॉंग्रेस को 2018 2019 महा गडबंदन कैसे होगा मनुच जी पहली चीज़ तो मैं आपको क्लियर कर दूँ कि मैं कहीं नहीं भागा और जैसे आपने बताया 2017 का जो चुनाव था सबको साथ पसंद था वो उस्ट्यांग का नारा था और जहां तक अपका सवाल है 2018 का जो आप गडबंदन के बारे में चिंतित हैं जो मुझे आश्यर है कि बाकी सब लोग चिंतित हैं हमारे गडबंदन के बारे में देखिए मैं आपको स्परश कर दूँ हम लोग एक छेत को हमारे राश्च्र प्रेजिडेंट ने बहुत क्लेरली स्पश्ट कर दी स्पश्ट यह करी कि उनको बड़ा दिल दिखाना चाहिए जाहर बात है अगर बड़ी पार्टी है राश्च्र दल है तो उनको सब को साथ लेके चलना पड़ेगा यही हमने स्पश्ट किया अब इ च्छित्रे दल हैं उनको अगर जोड सकता है तो उसमें क्या खराब है हमारा तो यही मतलब था रही बात 2018 कि मैं आपको स्पश्ट कर दू जहां तक मध्यप्रदेश का सवाल है हम लोगों ने गुटना लोकतंत्र पार्टी है हमने उनके साथ गड़ बंदन किया इसका यह म अनके को बता दूर्फ भूरा पूरे उसक्राइब कांफिड़िंगी वह नीटिया वाहिते हैं जिन्हों भाचपा ने आज उनको फेल और पाकीively किसानों के खिला दलतों के खिलाफ जूटे अववायों, जुम्ला बाजी, नोट बंदी, गरीबों से पैसे मार लिए, तो जो महागडबंदन है, उसका उदेश्य ये है कि वो एक राश्ट्रिय जो मुद्ध है, उनको लेके चलके हम लोग गडबंदन की सरकार केंदर में लाएंगे और जहां तक समाजवादी पार्टी का सवाल है, क्यूंकि परधान मंतरी का रास्ता और केंदर में सरकार बनाने का रास्ता मुझ भाई सिर्फ और सिर्फ उदेश निकलेगा, तो मेरा ये समझ में ये आता है, नासर साब मद्ध बदेश में आपके कितनी सीटे हैं, नासर अभी समाजवादी पार्टी की कितनी सीटे हैं? नासर साब अभी इतना तो जानकरी मुझे भी है, बहुत ज़्यादा सफलता आपको मिलेगी नहीं, हाँ इतना जरूर है कि आप कांग्रेस की लुटिया डूबो देंगे, शेक साब कुछ कह रहे थे, पता है शेक साब? देखिए मुझे बीएसपी के मित्र की आवाज नहीं आ रही है, टेक्निकल प्रॉब्लम की कारण, लेकिन मैं उनसे प्रेश्टने करना चाहता हूँ आपके माध्यम से, कि क्या ये वही कंग्रेस नहीं है, जिसने डॉक्टर भीम राओ अंबेटकर जी के साथ बहुत बुरा किया, उनका खुब सोशन किया, उनका पतन करने का पूरा प्रयाश किया, और यदि आप उनके साथ किसी प्रकार का महागडबंधन बनाते हैं, तो क्या डॉक्टर भीम कि इतना कर रही है मद्नी परदेश में, इसलान साथ क्या यही दर्द है, देख, देखिये, देखिये मनुझ भाई, मुझे ये समझ में नहीं आता, कि इनको हमारी साइकल से तिनी परिशानी क्यूं है, हमारे साइकल में दो पाईएं, एक पाईया भीम राओं बेटकर का है और दूसरा है लोहिया जी का, अगर वो मिलन थोड़ी देर में हुआ, अब साइकल का तो शेब बन गया, अब साइकल इनको तो अपनी चिंता करनी चाहिए कि ये हमारे साइकल के मुकाबले कैसे तकर देए हैं, जोकि जितने भी दल, हम चाहे वो भारती जंता पार्टी हो, भारती जंसंग हो, समाजवादी पार्टी हो, पिरस्टी हो, सब कॉंग्रेस की कुनीतियों, जो करमों के कारण ही एक्सिस्टेंस में आये हैं, इसलिए हम आपको बताते हैं कि आपकी जो जड़े हैं, वो कहा है, आपको सोचना होगा कि आप किंसे अलाइंस की बाद कर रहे अपने उसी राज स्टेट से, जहां पर आप राजनीती कर रहे थे, उनी को भार निकालके आवाम में और जन्ता ने भार देख दिया, तो उसका जवाब दे दिजिया, आप हमारी जिनकाता करें। एक जुट हो जाएंगी और नरेंद्र मोदी देश के प्रधान मंतरी नहीं बन पाएंगे, लेकिन क्या ऐसे, 2018 की जो तस्वीर देख रही है, धरेंद्र साहब, क्या ऐसे देश के प्रधान मंतरी नरेंद्र मोदी को आप रोख पाएंगे। देश में फिर लोगों के अच्छे दिन वापिस आजाएं, ऐसी सरकाल ना नहीं हैं। भारते देख पार्टी जिसके पास तर्लेटर को कैसे ठीक करना है, भारते देख पार्टी को यह जादाना चीए, उसके चिंता हम करेंगे, एकलेज जी करेंगे, मायवती करेंगी। अपना घर तर्स करो, तो कि आपके पास ओकर काम नहीं है, आप हमेशा तर्टी करते हैं। अपना घर तर्स करेंगे, मायवती जी, आखिलेगी और राहुल जी, तीनों मिल्के तैक कर लेंगे, कि हमें कैसे चुनावनना है। इस्लाम साब, हो गया महागडबंदन। अपना घर तर्स करते हैं। अपना पॉजिटी बताओ कि आपके पास क्या जेंडा चुनाव में। आप हमारी चंता छोड़ो, हमारी इतनी चंता क्यों करें। आप चंता करो कि आपको कैसे वापिस आना है। आप अपनी चिंता करों। ऐसे मोदी जी का भी होगा उनने लग रहा है लेकिन ऐसा कुछ होने वाला नहीं है कैसा कुछ नहीं होने वाला कैसा कुछ और बस्पा बस्पा ओबर कॉंफिडेंस नहीं है बद्धिपदेश में 50 सीटे मांग रही है पांडे जी देखिए बस्पा का अपना एक एजेंडा होता है अपना उड़ बैंक होता है देखिए बस्पा के लिए और रतीन होता है बस्पा का कोई ऐसा आप जैसा हवावाई होता है हवावाई होता है बस्पा का कभी मैननिफ़श्टो नहीं आता कि मैं parfait रुप्एय को게 मिद्रेश दो करोन नोकरी दे देंगे आपके एकाउंट में, हम आएंगे तो एक सर के बदले दस सर लाएंगे, और ये कभी नहीं बसपा करती है कि हम आएंगे तो ऐसा करेंगे, ऐसा कोई जूठा वादा बसपा नहीं करती है, न जनता से करती है, न अपने करकरताओं से करती है, ये ज जूठा चलावा बीजेपी का है और जूठा चलावा करके आप एक बारा सकते हैं दोबारा नहीं आ सकते हैं ठीक है नासर साहब एक सवाल में आप से पूछना चाहता हूं लाजमी भी है क्या बात बन पाएगी 2018 में बयान बाजी तो हो रही है लेकिन अगर वाकई आपको बी ये दिखाई देता है कि जब ये राजनेतिक गटबंदन एक दूसरे से सौधेबाजी कर रहे हैं टिकटों की मारा मारी हो रही है कि मुझे इतने टिकट तब मैं गटबंदन करूँगा नहीं दोगे तो नहीं दूँगा ताल ठोकूँगा तो ये मानस बनाने में बड़ी पर राजी हो रही है ये देशित और प्रदेशित की बात नहीं है गलत गलत संदेश जाता है मनुर्ण जी मैं आपको बता दूँ मैं आपके सवाल से बिल्कुल सहमत हूं मगर मैं आपको बता दूँ आप यह बताईए आपको यह नहीं समझ में आता कि जंता का कितना आक्रोश है कितना कितनी परिशान है जंता भाजपा सरकार से केंद्र में उत्तर प्रदेश में मद्य सब्सक्राइब प्रदेश में राजिस्तान में आप ये बताएए आप सच खुलके बताइए आज आप तो बहुत बड़िया चैनल है सहरा समय आपताईए ने कि जनता को आप समझते हैं कि जनता खुश है इनकी नीतियों से जनता परिशान है इसलिए वो जो हमारी जो हमारा लक्ष है छेत्रे दलों को साथ लेकर चलना उसके बल्बूते पूरा का पूरा गड़बंदन सक्सेस्फुल रहेगा और बहुत खुशी से आगे बढ़के चल आपको देखेगा सामने हाके देर तो नहीं हो जाएगी नासर साथ देर तो नहीं हो जाएगी देर तो नहीं हो जाएगी तो ये जो महागडबंदन और गडबंदन मद्यप्रदेश की या राजिस्तान की या छेतरे दलों की जो बात कर रहे हैं बारबारी उचालनी की जो खोशिश कर रहे हैं ये पहले अपने आंगर में तो जांके देखें कि कितना गंद है इनके साथ और वो गंद जो है कैसे रहे हैं कि लोग दुखी हैं लोग दुखी नहीं है केंदर की सरकार की वज़े से ये लोग दुखी है और ये लोग दुखी इसलिए है क्योंकि भारत जो है विश्व की छटे नंबर की सबसे बड़ी अर्थ विवस्ता बन चुकी है आज भारत में भारत ने जीडीपी के स सर पर चीन को फिछे छोड़ दिया है आज हम कौम कासा की मदद से चीन के दाथ खटे कर रहे हैं आज भारत S-400 मिसाइल अमेरिका की संक्षन के दबाओ के बाद भी हम खरीद रहे हैं सर कैसी बाते कर रहे हैं सार चीन का तो पैसा जो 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 जीडिपी है वो तो तब तब ऐसी गिरा बता अगर आप आप चीन से तंपैर करेंगे तो पैसी आप आरी गए किया पार गया है कि यहां पर तो कॉंग्रेस की स्थिति इतनी शितिर है कि कोई भी इनका एक नेता शिखंडी बनना नहीं चाहता था इसलिए पांच-पांच प्रदेश अद्यश बनाना पड़े हैं कॉंग्रेस पार्टी को और आपके स्टूडियो जब आ रहा था में तो रास्ते में एक बच्चा भागते वे गाड़ी के सामने आ गया अपनी मा का हाथ छोड़ा कर सोभागी से बच गया उसकी मा क्या बोलती है अरे बहिए क्या ये कांग्रेस ऐसा लगता है कि इस पर कांग्रेसी हो का साया पड़ गया है मेरी बात नहीं सुनता तो ये तो मनो भाव तो है जंता का कॉंग्रेस के प्रती धरेंद्र जी बड़ा गंभीर बात कह रहे हैं ये शेक साथ तो ऐसा लग रहा है जैसे सपागर बस्पा के प्रवक्ता के रुप में बात कर रहे हूं इनको सब दिक्कत है इनको सारे दर्द है अरे सपा को क्या चेदा और सबसे बड़ी बात आप लोग जो पानी पी पी के बस्पाक और सपा को कोसने वाले आज आप कहरे हो अगीने बहुत बड़ी आ आदमी मायवति जी बहुत बड़ीया नेता हैं आपने माना थो सगा माखिलेज जी और मायवति जी लीडररशिप को मैं फिर कह रहा हूं ने में ये कभी नहीं कहा है ने जितनी वी देश में दल बने हैं वो कॉंगरेस के कुकर्मों की देन हैं कॉंगरेस के कुटर्मों के करण पैदा हुए है बुलायम सिंग जीवन भर उनके गुरू जो थे लोहिया जी वो जीवन भर पानी पीपी के कोचते रहें तो कॉंगरेस के सब किसे चुछ सकते हैं को वार्तों में जो आप चुम्माली संकी पार्टी बन गए है अली बाबा चाली स्वों बनने वाले उसका कारण ये है कि आप लोगों के पाप का घ्रा भर गया है और आपका पेर इसलिए दुखता है जो कि आपके ऊपर आपकी जो चोरी थी नरेंदर मोदी ने बंद कर द कि आपके निया तो अच् nhưng और आपके जों आपके इस देश के गरीब की हाई है आपको लगीये भारते इंता पाटि को लगी इस देश का गरीब, इस देश का दलित, इस देश का पिछड़ा, इस देश का शोशित, इस देश का आधिवास, इस देश का किसान, इस देश का नौजवान, इस देश की महिला है, क्या अभी भी गुंजाईश है नासर साब कैभी भी गुणजाइश है, यह बात ख़त्म हो गई, अब यह साथ पसंद नहीं है? नहीं बिल्कुल गुंजाइश है देखिए मैं आपको बता देता हूँ जहां तक गड़बंदन का सवाल है वो तो गुंजाइश ही गुंजाइश है आप बता देजी गुंजाइश क्यों नहीं रहेगी जब पार्टियां एक दल हम लोग सब एकटे मिलके भाजपा के पार्टी देश के लोगों के सामने एक मानस बनाने पर कम से कम कामयाब तो हुई है कि देखिए हम सत्ता के लिए इस कदर नहीं गिरते कि गटबंदन को लेकर जो कल तक साथ थे अब अलग-लग दिखाई दे रहे हैं और विपक्षी पार्टियों को भी समझना होगा कि अगर उन्हें बीजेपी को हराना है तो सत्ता की बंदरबाट जनता तक नहीं दिखाई देनी चाहिए और गटबंदन सिर्फ कमरे तक हो उ पाकी के खबरों के लिए आप चलते रहे हैं समय जाएं